आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा था, length of perimeter of a sector of a circle is 20 centimetre, the maximum area of the sector हमें निकालना है। देखिए हमें क्या दे रखा है, पेरीमीटर ऑफ द सेक्टर हमें दे रखा है। पेरीमीटर ऑफ द सेक्टर क्या है, मान लेते हैं हम पी, वो हमें दे रखा है 20 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हमारे पास पी का फॉर्मूला क्या होता है, हमारे पास हमें पता है two R plus R theta. तो यहाँ से हमारे पास ये हो जाएगा 20 बराबर हो जाएगा, यहाँ से आर कॉमन आ रहा है तो टू प्लस थीटा। तो यहाँ से आर की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, आर की वैल्यू आ रही है 20 अपॉन टू प्लस थीटा, इसे हम मान लेते हैं इक्वेशन नंबर 1। अब, अब हमें निकालना है एरिया, तो एरिया हम निकाल सकते हैं। एरिया का फॉर्मूला होता है theta upon two pi into pi R square, ये होता है हमारे एक सेक्टर का एरिया का फॉर्मूला। तो यहाँ से पाई से पाई कट जाएगा, ये बन जाएगा theta upon two R square. अब हमें एरिया निकालना है, मैक्सिमम एरिया निकालना है, तो हमें, हम यहाँ से ए लिख सकते हैं, आर की जगह हम लिख सकते हैं थीटा अपॉन टू और आर स्क्वायर की जगह हम यहाँ लिख सकते हैं twenty upon two plus theta का स्क्वायर। तो अब ये एरिया क्या बन जाएगा हमारे पास, एरिया बन जाएगा 20 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2 और ये बन जाएगा theta upon two plus theta का स्क्वायर। तो अब हम निकाल सकते हैं D A by D theta, D A by D theta, ये क्या बनेगा 20 स्क्वायर अपॉन 2। ये किसकी फॉर्म बन रही है हमारी, you by we के डिफरेंशिएशन की फॉर्म बन रही है, you by we का डिफरेंशिएशन। तो ये बनता है U dash V, U dash V, U dash V minus V dash U upon V का स्क्वायर। तो अब इसे हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं थीटा का डिफरेंशिएशन तो थीटा ही हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू प्लस थीटा का स्क्वायर और ये क्या बन जाएगा minus two, two plus theta into theta upon में ये हो जाएगा टू प्लस थीटा का की पावर फोर। तो ये हो जाएगा हमारे पास D A by D theta क्या हो जाएगा हमारे पास यहाँ से 20 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2, यहाँ से कॉमन क्या आ रहा है टू प्लस थीटा, तो ये हो जाएगा two plus theta divided by two plus theta की पावर फोर ब्रैकेट में two plus theta minus two theta. तो यहाँ से ये हमारे पास D A by D theta क्या हो जाएगा, हो जाएगा हमारे पास 20 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2, यहाँ से ये कट जाएगा तो ये हो जाएगा 2 minus theta divided by two plus theta की पावर क्यूब। तो यहाँ से अब अगर हम d A by d theta को लिख को बराबर पुट कर दें ज़ीरो, तो हमारे पास यहाँ से थीटा की वैल्यू जो आएगी वो आएगी हमारे पास थीटा की वैल्यू आएगी टू। और अब देखते हैं कि क्या हमारी डी डी ए बाई जो d two A by d theta square है वो क्या थीटा इक्वल्स टू टू पर नेगेटिव आता है तो हमारा मैक्सिमम एरिया आएगा। तो हम d A square by d theta square निकालेंगे तो ये क्या बनेगा ट्वेंटी स्क्वायर बाय टू, और ये differentiation of two minus theta two plus theta का क्यूब का डिफ्रेंशिएशन। तो ये क्या बनेगा twenty square divided by two, two minus theta का क्या बन जाएगा हमारे पास माइनस वन, ये बन जाएगा टू प्लस थीटा का क्यूब, और ये माइनस, अब टू माइनस थीटा तो वैसे ही रहेगा हमारे पास, और ये बचेगा हमारे पास टू प्लस थीटा का बनेगा थ्री, टू प्लस थीटा का square upon two plus theta का क्यूब। तो अगर हम इसमें पुट करें थीटा बराबर टू, तो ये क्या बनेगा हमारे पास, ये बराबर बनेगा हमारा ट्वेंटी स्क्वायर अपॉन टू, ये बनेगा माइनस का टू प्लस थीटा, ये बन जाएगा फोर का क्यूब, और ये हमारे पास ये जो टर्म बन जाएगी ये हमारे पास बन जाएगी, ये टर्म जो बन जाएगी हमारे पास जीरो बन जाएगी, तो ये हो जाएगा माइनस का जीरो डिवाइडेड बाय फोर का क्यूब। तो ये कुछ हमारे पास ये जो आ रहा है ये लेस देन जीरो आ रहा है, तो हमारे पास at theta equals to two condition of maxima आ रही है। तो यहाँ से हमारे पास मैक्सिमम एरिया किस पे आएगा at theta equals to two, और हमें आर किसके बराबर दे रखा है, आर बराबर है twenty upon two plus theta के, तो आर बराबर हो जाएगा twenty upon two plus theta, वो हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन फोर, ये हो जाएगा फाइव। अब हमारे को एरिया निकालना है, एरिया क्या है हमारे पास theta upon two R square, तो एरिया बराबर होगा theta upon two R square. Theta की वैल्यू हमारे को निकाली हमने टू, टू बाई टू और फाइव का स्क्वायर, तो ये बन जाएगा टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखेंगे हमारे किस ऑप्शन से मैच कर रहा है, हमारा ऑप्शन नंबर डी से मैच कर रहा है, यही हमारा फाइनल आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।